हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है एक नई इंफॉर्मेटिव टेक्निकल वीडियो के अंदर आपके अपने चैनल mech-Tech. देखो दोस्तों, क्या होता है कि गर्मियों का मौसम स्टार्ट हो चुका है और गर्मियों के मौसम में स्टार्ट होने पर अपने को क्या करना है, इंजन की जो हीट की प्रॉब्लम होती है उस चीज़ पे अपने को बहुत ज़रूरी ध्यान देना चाहिए। देखो दोस्तों, सर्दियों में तो इतना अपने को महसूस नहीं होता, बट गर्मियों के अंदर क्या होता है कि इंजन हीट भी अधिक करता है, इंजन का तो जो काम होता है वो करता है, बट जो बाहर का टेम्परेचर होता है वो भी बहुत ज़्यादा गर्म होता है, जिसके कारण इंजन सीज या आग लगने का डर बना रहता है। तो इसके लिए अपने को क्या प्रोसेस करना होता है कि जैसे ही गर्मियाँ स्टार्ट होती हैं अपने को सबसे पहले radiator का काम करवाना पड़ेगा। radiator की क्लीनिंग करवानी है, इसे किसी मैकेनिक के पास में ले जाके क्लीनिंग करवाओ। इसे देखो कि कोई इस radiator में किसी प्रकार का कोई भाग चौक तो नहीं है, या कोई होज पाइप वगैरह चौक नहीं है कोई, या किसी प्रकार का कोई डिफेक्ट तो नहीं है इसके अंदर। इसे चेक करवाने के बाद में फिर क्या करना, अपने को फ्रेश कूलेंट ही डलवाओ। जब भी आप radiator, radiator का काम करवाती हो, जब भी गर्मी स्टार्ट होती है तो अपने को फ्रेश कूलेंट ही डलवाना चाहिए। लगभग एक लीटर कूलेंट डलता है radiator के अंदर, और वो गाड़ी के इंजन पर डिपेंड करता है, जितना बड़ा radiator होता है उसी हिसाब से उसमें कूलेंट डलता है। ठीक है दोस्तों, ये अल्टो गाड़ी तो अल्टो गाड़ी के अंदर लगभग एक लीटर के आसपास कूलेंट डलता है। उसके बाद में दो से दो या ढाई लीटर डिस्टिल वाटर डलता है, वो भी बिल्कुल साफ डलवाना चाहिए। डिस्टिल वाटर यूज़ करो या फिर जो फिल्टर वाटर होता है उसे यूज़ करना चाहिए। उसके बाद में अपने को इस डब्बी पे आना है। इस डब्बी के अंदर एक कुछ कूलेंट इसमें डालना है और कुछ बचा हुआ कूलेंट इस डब्बी में फिलअप करके इसके अंदर डिस्टिल वाटर डालना है। और इसके अंदर कुछ लेवल इंडेक्ट किए होते हैं हाई और लो के, तो अपने को पानी इसके अंदर उतना ही फिलअप करना है कि जितना ये हाई पे यानी कि फुल पे आ जाए, उसके ऊपर नहीं लगाना है। वरना क्या होता है कि गाड़ी जब हीट होती है तो जो कूलेंट होता है, जो वाटर होता है, वो गर्म होने के बाद में वैक्यूम क्रिएट करता है, और वो वैक्यूम के बाद में क्या होता है कि ये जो बॉक्स होता है इसमें वो गर्म को वापस भेज देता है, और फिर जैसे ही वो ठंडा होता है तो वैक्यूम क्रिएट होने के कारण वो इससे वापस ले लेता है। तो इस प्रोसेस में अगर आपने इसे फुल भर दिया तो क्या होगा कि जैसे ही वो ऑयल गर्म, वो सॉरी कूलेंट गर्म होकर बाहर डालेगा radiator इसमें, तो वो क्या होगा, ओवरफ्लो के कारण लीक होने लगेगा या गिरने लगेगा नीचे के, जिसके अंदर वेस्ट ऑफ मनी है। तो इस चीज़ का भी अपने को ध्यान में रखना है। ठीक है दोस्तों, और उसके बाद में क्या करना है, ये सब चीज़ करवाने के बाद में अपने को यह चेक करना है कि जो radiator का जो फैन होता है, किसी गाड़ियों में तो डायरेक्ट इंजन से लगा होता है, जैसे बोलेरो जैसी पुरानी गाड़ियों में तो, अब क्या नई गाड़ियाँ आ गई है तो उसके अंदर क्या आता है, एसी सिस्टम आता है। तो एसी सिस्टम में ये ऑटोमेटिक कर दिया है, अब ये सेंसर पर वर्क करता है। जैसे ही गाड़ी का इंजन कुछ मेजर से ऊपर हीट करता है या आपने जैसे ही एसी को ऑन करते हैं तो ये ऑटोमेटिक फ़ैन काम करने लग जाता है। तो ये क्या होता है, कभी-कभी किसी गाड़ियों में फ़ैन काम नहीं करता है और बाकी सब चीज़ें ओके रहती है, तो जिसके कारण भी गाड़ी इंजन हीट महसूस करती है और अपने एमआईडी के अंदर जो हीट का, जो टेम्परेचर का जो निशान होता है वो शो होने लग जाता है। तो इस चीज़ का भी अपने को ध्यान रखना है कि ये अपने को पंखा चेक करना है कि ये बरोबर काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। नहीं कर रहा है तो सबसे पहले अपने को फ्यूज़ चेक करनी है, जो फ्यूज़ बॉक्स के अंदर जो रिले होती है इसकी फ़ैन की, वो फ्यूज़ चेक करवाने हैं। और उसके बाद में जो सेंसर होता है, जो अपने को सेंसर सूचना देता है इंजन हीट होने का, उस सेंसर को चेक करवाना है। उसके बाद में अपने को ये पंखा चेक करवाना है। अगर पंखा चेंज करवाना पड़ता है तो इसे चेंज करवाना बहुत ज़रूरी है, नेसेसरी है। गर्मियों के दिनों में तो बहुत ज़रूरी है इस चीज़ का। सर्दियों में तो आपका काम निकल सकता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है दोस्तों, ये सब चीज़ें अपने को गर्मियों जब भी स्टार्ट होती हैं तो इस चीज़ का अपने को ध्यान में रखना है। और हो सके जहाँ तक तो आप इंजन का जो ऑयल सर्विस होता है वो भी करवा लीजिए, क्योंकि इंजन का ऑयल सर्विस होगा तो गाड़ी कम टेम्परेचर लेगी। ठीक है दोस्तों, इन सब चीज़ों का अपने को ध्यान में रखना है जैसे ही गर्मियाँ स्टार्ट होती है। ये सब चीज़ें करवाने के बाद में आप बिंदास गाड़ी को लॉन्ग ड्राइव पे यूज़ कर सकते हैं या आप एसी भी यूज़ कर सकते हैं, आपका इंजन हीट नहीं होगा और बराबर टेम्परेचर पे ही गाड़ी चलती रहेगी और परेशानी का सामना भी नहीं करना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, और ऐसी ही टेक्निकल और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के आपका साथ देता रहूँगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करते रहिए दोस्तों। Thank you.